So what's up guys, welcome back to my channel gaming with AR. तो आज की वीडियो हमारी होने वाली है retail store simulator की न्यू अपडेट पे, और retail store simulator की अपकमिंग अपडेट पर मैंने ये वाली वीडियो बनाई है, आप लोग जाके देख सकते हैं। तो retail store simulator में एक तरीके से नौ अपडेट आई है और इनमें से कोई भी बड़ी अपडेट नहीं है, सारी ही छोटी-छोटी सी अपडेट है। तो हमारी सबसे पहली अपडेट ये है मैनुअल Cashier मोड एडिट। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो हम लोग चाहेंगे वो Cashier को बोल सकते हैं। तो दो चीज़ें हैं, पहली चीज़ तो ये है कि Cashier को हम लोग कहीं भी मूव कर सकते हैं, जो कि हम लोग इस अपडेट से पहले भी कर सकते थे। जब Cashier की अपडेट आई थी तब से ही हम लोग Cashier को कहीं भी मूव कर सकते हैं। तो दूसरी चीज़ ये है कि हम लोग Cashier की लुक सेंसिटिविटी अपने लिहाज से रख सकते हैं, और मैं आपको ये कहूँगा कि आप लोग Cashier की सेंसिटिविटी को नहीं छेड़ें तो ज़्यादा अच्छा है। तो हमारी दूसरी अपडेट ये है बेटर लुकिंग शेल्फ्स। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारे शेल्फ होते हैं जिसमें हम लोग आइटम रखते हैं, तो इन शेल्फ को थोड़ा सा अच्छा कर दिया गया है। तो हमारी तीसरी अपडेट ये है you can open close shop any time you want, no restriction. तो इसका मतलब ये है कि हम लोग कभी भी अपनी शॉप को यानी कि supermarket को ओपन या क्लोज कर सकते हैं। तो ये अपडेट पर्सनली मुझे अच्छी लगी, आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो हमारी चौथी अपडेट ये है bell sound when NPC enter shop. तो एनपीसी का मतलब मैं हर वीडियो में बताता हूँ, इस वीडियो में भी बता देता हूँ, नॉन प्लेएबल करेक्टर यानी कि वो करेक्टर जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, गेम के कंट्रोल में है। मतलब कि कस्टमर, कस्टमर जब भी supermarket में एंटर होगा तो एक साउंड आएगा बेल का। तो हमारी पांचवी अपडेट ये है NPC now avoid shelf and freezer. तो इसका मतलब यह है कि कस्टमर बचेगा शेल्फ और फ्रीजर से। तो इसका मतलब ये है कि पहले कस्टमर शेल्फ और फ्रीजर के अंदर चले जाता था, यानी कि ग्लिच हो जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। तो हमारी छठी अपडेट ये है NPC now find furniture much easier not wandering around. तो इसका मतलब यह है कि कस्टमर जो है वो जब आता था पहले supermarket में, इस अपडेट से पहले तो वो पूरे supermarket में घूमता रहता था और उसको फर्नीचर यानी कि शेल्फ और फ्रीजर नहीं मिलते थे, लेकिन अब इस अपडेट के बाद आसानी से मिल जाएंगे। तो हमारी सातवीं अपडेट ये है Bigger Office. तो इसका मतलब यह है कि हमारी supermarket को नहीं, हमारे ऑफिस को बड़ा कर दिया गया है। तो इस अपडेट से बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि हमारी जो supermarket है वो तो उतनी ही है, तो ये अपडेट किस चीज़ की है? तो ये अपडेट है हमारे ऑफिस की, और ऑफिस के साथ साथ वो हमारा storage रूम भी है। तो ये है वो जगह जो हमारा storage रूम भी है और हमारा ऑफिस भी है। तो ये ऑफिस इसलिए क्योंकि इसमें जो कंप्यूटर रखा हुआ है उससे ही हम लोग अपनी शॉप को एक्सपेंड कर सकते हैं और अपनी supermarket के लिए यहीं से हम लोग कुछ भी ऑर्डर दे सकते हैं।
और storage रूम ये इस वजह से है क्योंकि हमारे पास जो एक्स्ट्रा आइटम होते हैं यानी कि उनके बॉक्स होते हैं वो हम लोग यहाँ पर रख सकते हैं। मतलब कि जितने भी बैकअप के आइटम के बॉक्स है वो हम लोग यहीं पर ही रख सकते हैं। तो हमारी आठवीं अपडेट ये है better looking background in shop level upgrade two. तो इसका मतलब ये है कि जब हम लोग अपनी शॉप यानी कि supermarket को एक्सपेंड करेंगे लेवल टू पे, तो अभी जो हमारा बैकग्राउंड है supermarket का ये इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन लेवल टू पे ये इससे भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो हमारी नवी और आखिरी अपडेट ये है ऑप्शंस बटन। तो इसका मतलब ये है कि गेम में हम लोगों को एक सेटिंग ऑप्शन देखने को मिल गया है जिसमें अभी के लिए सिर्फ चार ऑप्शन है। पहला है रिसोल्यूशन, और रिसोल्यूशन के नीचे लिखा हुआ है कि अगर आप लोगों को ज़्यादा टाइम तक गेम खेलना है तो आप लोग रिसोल्यूशन को मिडल में ही सेट कर लें कुछ इस तरीके से। और दूसरा ऑप्शन है लुक सेंसिटिविटी। तो रिसोल्यूशन मिडल में रहे, ये गेम की तरफ से रिकमेंड हुआ है और मैं आप लोगों को ये रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग रिसोल्यूशन लुक सेंसिटिविटी दोनों को ही ऐसे रहने दें जैसा ये है। और Cashier लुक सेंसिटिविटी आपके ऊपर है, आप लोग जैसा चाहे इसको सेट कर सकते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। ऐसे ही और अच्छी वीडियोस के लिए इस वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दिएगा कुछ इस तरीके से, क्योंकि इस चैनल पर ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेंगी। और इस वीडियो का लाइक एम है फिफ्टी लाइक्स। मैं मिलूंगा आप सब लोगों से अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।